हेलो गाईज, टेश्टी होम पुक में आप सभी लोगों का स्वागत है आज हम बनाने जा रहे हैं गुबाड़े की तरह फूला फूला और रूई के जैसा सौप्ट भटूरा इस भटूरे को बनाने के लिए आपको किसी भी प्रकार का यीनो या फिर सोडा डालने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी और घंटो डो को हमें सेट होने के लिए भी रखने की कोई जरूरत नहीं है फटा फट आप डो लगाई है और भटूरा बनाना सुरू करी एक दम फूले फूले गूबाड़े की तरह तो चलिए कैसे बनाना है मैं आप लोगों को बताती हूँ अगर आप लोगों के रिस्पी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा चैनल पर नए आया हो तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा ताकि यह ऐसी ही रिस्पी आप लोगों को मिलती रहे भटूरा बनाने से पहले हमें काफी सारी तयारी करनी होगी तो एक बाउल लिया है मैंने और इसमें हम आट करेंगे 6 चम्मस सूजी यह मैंने छोटे दाने की सूजी लिया हुआ है एकदम बारिक वाले और चम्मस आप देख सकते हैं मेडियम चम्मस से 6 चम्मस सूजी लिया है मैंने इसमें हम आट करेंगे पानी तो पानी हमें सूजी के उपर तक आट करना है और मिक्स कर देना है हमें सूजी को 5 मिनट के लिए छोड़ देना है भीगने के लिए ताकि पानी में सूजी भीग जाए उसके बाद मैंने लिया है दही दही हमें जो है एकदम नॉर्मल लेनी है ना बहुत जादा मीठी और ना ही बहुत जादा खटी दही इस्तमाल करेंगे हम डो लगाने के लिए दही से जब आप डो लगाते हो तो भटूरा बहुत ही बढ़िया बनता है तो 5 मिनट का टाइम हो रहा है सूजी अच्छे से भीग चुकी है आप देख सकते हैं सारा पानी सूजी ने सोख लिया है हमारी सारी तयारी हो चुकी है चलिए अब भटूरा बनाने के लिए हम डो रेडी करेंगे तो मैने लिया है 300 ग्राम मैदा मैदे को पहले आप छान लीजिए उसके बाद मैदे में थोड़ा सा स्पेस बनाया है मैने इसमें हम आधा चम्मच आट करेंगे सुगर पाउडर यानि घर की छीनी को ग्रैंड करके मैने आपर सुगर पाउडर रेडी किया है और उसे आधा चम्मच इस्तमाल करेंगे आधा चम्मच नमक आट किया है मैने और सुखा सुखा सभी चीजों को मिक्स कर देते हैं उसके बाद हम मैदे में एट करेंगे सूजी और अपने हाथों से मैश करते हुए मिक्स करेंगे पहले हम मैदे में सूजी को डाल के मिक्स कर लेते हैं तो हमें अंदाज मिल जाता है कि हमें दही का इस्तमाल कितना करना है उसके बाद हम थोड़ा थोड़ा सा दही डालते हुए डो तयार करेंगे इस डो को रेडी करने में हमें पूरा दही का इस्तमाल करना है बिल्कुन भी आप पानी इस्तमाल नहीं करेंगे दही डालने से डो आपका फूलता है और भटूरा जादा सौब्ट बनता है और काफी हट तक भटूरा एकदम गुबाड़े की तरफ ओलता है तो यह एकठा हो चुका है सारा मैदा अब एक ठाली में एक चम्मच रिफाइंड ओयल आइट किया है मैने मैदे का छिड़काव करेंगे और डो को रखेंगे हलके हाथों से प्रेस करते हुए इसे जो है हम मैश करेंगे तो लगभख मुझे 10 मिनाट का टाइम हो रहा है मैदे को मैश कर रही हूँ और मैदा काफी रेसेदार दिखाई देने लगा है यह देखिए यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ बहुत ही बढ़िया रेसा जो है तयार हो चुका है मैदे के डो में अब इसे हम पांच मिनाट रेलाक्स करने के लिए रखेंगे क्योंकि इसे काफी देर से मैं मैश कर रही हूँ तो बस हलके हाथों से इसे जो है चिकना करके गोल-गोल करके और इस तरीके से आप रख दीजे ताकि इसके अंदर जो भी गैस बने ना वो बाहर न निकले एक कपड़े से ढख देते हैं उपर से ताकि उपर से ड्राई ना हो तो बस ये गिला कपड़ा लिया है मैंने और इसी से ढख कर पांच मिनट के लिए छोड़िये बहुत ज़्यादा देरता के लिए हम नहीं छोड़ेंगे पांच मिनट के बाद मैंने यहाँ पर कपड़ा उठा लिया है और इसे अपने हाथों से प्रेस करते हुए हम फिर से चिकना करेंगे अगर आपके हाथ में चिप के डो तो आप यहाँ पर थोड़ा सा रिफाइंड ओयल इस्तिमाल कर सकते हैं दो को चिकना करने के बाद इसे हम चाकू के सहाता से कट कर लेंगे तो हलके हातों से यहां पर हम मिढिम तुकड़े इस तरीके से आप पहले कट कर लिजिये उसके बाद यहां पर भी भीर खंड़े तो साइज आप बड़ा छोटा कर सकते हैं मैंने ये मीडियम तुकड़ा रखा हुआ है एक तुकड़े को उठाइए हलके हाथों से प्रेस करते हुए अंदर की तरफ कवर कर देंगे तो इस तरीके से ये लोई रेडी होती है उसके बाद गोल-गोल घुमा दीजिए तो ये बढ़िया से आपकी लोई तयार हो जाती है अगर आप भटूरा बना रहे हो तो इस तरीके से लोई बनाईएगा बहुत ही बढ़िया भटूरा बनेगा सारी लोई यहाँ पर तयार हो चुकी है उपर से थोड़ा सा ओय लगाएंगे ताकि लोई जो है हमारी उपर से ड्रा लगा लेंगे ताकि चाकले से चिपके नहीं लोई को रखी आप हलके हाथों से प्रेस करिए थोड़ा सा बड़े साइस का जब हो जाएगा एक बेलन लेंगे और बेलन की सहता से इसे हम बेल लेंगे तो यहां पर आप भटूरे का जो है साइस बड़ा छोटा रख सकते हैं य भटूरे को फ्राई करते समय ध्यान रखेगा ओल आपका अच्छा गरम होना चाहिए और गैस का फ्लेम हाई रखेंगे जैसे भटूरा हलका सा फूलना सुरू होता है फिर हम भटूरे को टच नहीं करेंगे भटूरे के ऊपर ओल डालना सुरू करेंगे जिसे की भटूरा एकदम गुबाले की तरह फूलेगा अलट पलट करते हुए उसके बाद हमें फ्राई कर लेना है जैसे आप देखें कि डार्क गोल्डन या फिल लाइट ब्राउन कलर आ चुका है मतलब अच्छे से भटूरा फ्राई हो चुका है इसे हम बाहर निकालके रखेंगे जो बच लगेगा बिल्कुम भी जो आना इस भटूरे ने तेल नहीं सोखा हुआ है गर्मा गरम फूले फूले भटूरे को हम छोले के साथ सर्फ करेंगे अगर आप लोगों को यह रिस्पी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा चैनल पर नए आ है तो इस चैनल को मिलती रहे मैं मिलती हूँ आप लोगों से एक नए रिस्पी में बाय गाईज